नमस्कार, News at 11 देख रहे हैं आप सबसे पहले खबर कोटा से कोटा में आज तीन शव मिलने से संसरी फैल गई भीतरिया कुंड के पास मा बेटी के शव मिले हैं वहीं उमेद गंज नहर में एक युवक का शव मिला है तो कुल तीन शव मिलने से कोटा में संसरी फैल गई मृत युवक की शिनाक्त नहीं हो पाई है फिलाल पुलिस जाच में जुटी हुई है उमेद गंज से एक और शव एक युवक का मिला है आपको बता दें कि तीन शव मिलने से कोटा में संसरी फैल गई हमारे साथ इमान्शू मितल जी मिडिया समवाता जुड़े हुए हैं इमान्शू क्या हुआ अचानक कि तीन शव मिले एक दिन में कोटा में बिल्कुल अमित ये दो अलग-अलग इलाकों की गटनाए है सबसे पहले बताना चाहूँगा कि ओमेद गंज इलाके में जो नहर है उसमें सबमिला है अगर दूसरे मामले की बात करें तो दादवारी थाना इलाके में विचरिया कुन के पास में दो महिलाओं के सब मिले हैं और इस पूरे मामले में सिनाक भी हो गई है दौनों ही महिलाएं पिस्ते में मा बेटी है और पता चल पाया है परीजनों ने बताया कि पारिवारिक परखानी की वज़े से इन दौनों मा बेटी ने चंबल नदी में कूद करके अपनी जान दी है एस पूरे मामले को लेकर के दादावारी थाना पुलिस अपने सेर्प कर रही है मामला दर्ज कर लिया है शुक्रिया कोटा से इमान्शुमित्तल जो मा बेटी की शिनाक्त हुई है दादावडी थाना इलाके की जो घटना थी जहां पर शव मिले थे बताया जा रहा है कि उसमें पारिवारी परिशानी से ये खुदकुशी की गई होगी और युवक का जो शव मिला है उसमें अभी शिनाक्त नहीं हो पाई है खबर जालावार से जालावार में डेंगू का प्रवकोप बढ़ रहा है पिडावा इलाके में दो डेंगू पीडित मरीज सामने आए हैं 13 साल की डेंगू पीडित बच्ची पिडावा अस्पताल में भरती है वहीं रामपुरिया निवासी एक म दो मामले सामने आए हैं गौरव मोमी हम आए सात जुड़े में जालावार से गौरव जो दो मामले सामने आए हैं पॉजिटिव उन बिल्कुल देखिए अमीन अगिस पूरे मामले पर बात की जाये थे एक फिर टेंगू की बिमारी ने यहाँ पर दस्तक दिये और एक 13 साल की मासूम बाली का जो है वो अस्पतार ने बढ़ती है इसके साथ ही रामपुरिया की एक महीला को भी टेंगू पोजिटिव बताया ग पिडावा शेतर में एक फिर टेंगू कम हो जाता है देंगू के मच्छर मरने लगते हैं लेकिन इस बार एक बार फिर से डेंगू सामने आने की वज़ा क्या है जानकारी इस जानकारी के लिए तो चिकितसा विभाग ये वो सर्वे कराएगा तब पता चल पाएगा किये एक बार फिर से डिंगू का फ्रकू किस तरह से वहाँ पर जालावार में निकल के आया है खबर उदैपूर से उदैपूर शिफ्ट किये गए बाग T24 उस्ताद की तबियत में लगातार गिरावट से चिंता बढ़ गई है अहार नली में रुकावट की वज़से बाग परियाप्त भोजन नहीं ले पा रहा है डॉक्टर्स की टीम इलाज में जुटी हुई है सीसी टीवी से उस्ताद की गतिविदियों पर भी नजर रखी जा रही है उदैपुर्श शिफ्ट किये जाने के बाद से ही उस्ताद को काफी दिक्कते पेश आ रही है शुबात में ये कहा गया था कि उसे खब्स की शिकायत है लेकिन अब आहार नली में दिक्कते सामने आ रही है कपिल शिमाली हमाई साथ जी मिर्या समवाता चुड़े में है कपिल क्या वज़ा है कि उस्ताद की हारत में सुधार नहीं हो पा रहा पिछले 10 दिनों से लगातार टी टॉन्टिवोर की इस्तादी में लगातार गिरावत आ रही है है कि अभी तक सामने नहीं आ पा रही कि कि वनिवास कशने को लेकर वनिवास को कल देर राद एक बुलेटिंग जारी करना पड़ा जिसमें साब हो पाया के थी आहार मली में रुखावत है और यहीं वज़ा है कि वो पर्याप भोजन नहीं कर पा रहा और इसी वज़ा से उसको मल त्यागने में भी परेशानी आ रही है। चिंता बढ़ती जा रही है। आपको बता दे कि अभी जो सर्वे हुआ है उसके मताविक बागों की तादाद इंडिया में भारत में बढ़ी है। चार डिग्री तक पहुँच गया है। सर्दी बढ़ने के साथ ही सेलानियों की आवाजा ही भी बढ़ गई है। सभी टूरिस्ट पॉइंट्स पर परेटकों की भीर देखी जा रही है। साकेत गोईल हमारे साथ मौझूद हैं। साकेत कैसा माहल है माउंट अबू का। माउंट अबू परेटकों की तादाद बढ़ती जा रही है। सिरोही माउंट अबू में और माहौल आज 4 डिग्री नीचे गिरा है। 4 डिग्री तक पहुँच गया है तापमान जिससे परेटक वहां पर भारिताद में अभी भी पहुँच रहे हैं। और इस माहौल का मजा ले रहे। दिसंबर में मौसम का मिजाज बदलने से लोगों को काफी परिशानी होती है। सरदियां शुरू हो चुकी है लेकिन बीच बीच में तापमान उतार चड़ाओ इसमें देखा जा रहा है। बीच में दिन में गर्मी का एसास होता है। वहीं कई इलाकों में बे मौसम बारिश से परिशानी और बढ़ रही है। मौसम विभा के मुताबिक प्रदेश में फिलाल उत्तरी हमाई प्रवेश नहीं कर पा रही है। साथी पश्य में विक्षोम की स्तिती बनी हुई है। ऐसे में तापमान में उतार चड़ाव बना हुआ है। अगले दो-तिन दिन में पूर्वी रायस्थान में हलकी बारिश की आशंका जताई जा रही है। मौसम विभा के मुताबिक बारिश के बाद प्रदेश में ठंड बढ़ेगी। अगले बारिश के लिए रावा मिलने का यह जादा नहीं मिलता है। उसके यह कारण है हमारे यह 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 परस्पाशीमी प्रशों वह आता है फीकनली। उसके वजह से हमको नॉर्थ इन लाटिडोड से कोल्ड एयर हमारे इदर के आने के लिए नॉर्थ इन लिए आवा नहीं मिलता है। इसलिए हमको ज़्यादा टंपरेचर लगाता है। वेट आज मोस्तावदी जायर फोटी नॉर्मल रही है। खबर नागोर से डांगावास खूनी संगर श्विवाद में अब एक नया मोड आ गया है। मामले में दूसरी ओर से दर्ज कराई गए प्रात्मिकी के परिवादी ने धोके से दलित परिवाद पर पर प्रात्मिकी दर्ज कराने की बात कोट में कही है। और परिवादी सुरेश ने मेड़ता कोट को ये बताया है कि उसने मामले को लेकर किसी भी प्रकार की प्रात्मिकी दर्ज नहीं कराई है। बलकि डांगावास गाओं के कुछ लोगों ने पंच्टामे पर हस्ताक शर्थ कराने के बहाने कुछ पेपर पर दस्तखत करा लिये और गाओं के कुछ लोगों ने फाई आर दर्ज करा दी। साथ ही इस मामले में परिवादी सुरेश पूरी ने जगडे में प्रत्यक्षदर्शी होने की बाद भी नकार दी है। तो डांगावास मामले में एक नया मोड आया है, प्रत्यक्षदर्शी होने की बाद भी नकार दी गई है और ये भी कहा गया है कि कोई दूसरी पक्ष की तरफ से ये भी कहा गया कि कोई प्रात्मी की दरज नहीं कराईगी थी बलकि धोके से शिकायत दरज कराई गई थी। मनोज यह जो नया मोड आया है इससे पूरे केस पर क्या असर पड़ेगा? जी शुक्रिया तो सुरेश जो मितक रामपाल के भाई है उन्होंने कहा है कि धोखे से उनके साइन जो है वो F.I.R. में इस्तेमाल किये गए और उन्होंने कोई F.I.R. दर्ज नहीं कराई है साथ ही उन्होंने प्रत्यक्ष दर्शी होने से भी इंकार कर दिया है C.B.I.E. मामले की जाँच कर रही है अब इस नए मोड के आने के बाद देखना होगा कि केस पर किस तरह से असर पड़ता है 12 के पास NH 27 पर Morning Walk पर गए एक बुज़ूर को कोटा की ओर से आ रहे है वाहन ने टक्कर मार दी जिसमें बुज़ूर की मौके पर ही मौत हो गई वहीं जिस वाहन ने टक्कर मारी थी वो भी पलट गया वाहन चालक मौके से हालकी फरार हो गया है सूचना के दो घंटे बाद पुलिस मौके पर पहुंची शख की शिनाक्त की कोशिश हो रही है लेकिन जिस ड्राइवर की गलती है जिसके वाहन ने बुज़ूर को टक्कर मारी वो फरार बताया जा रहा है लेकिन इस हादसे में बुज़ूर की मौत हो गई हमारे स्पेशल शो फेस टू फेस में चैनल है पुशो तब मैश्रॉफ से खास बातचीत के दुरान इंद्रेश कुमार ने कहा कि राष्ट्रिय स्वयम सेवक संग देश को जोडने का काम कर रहा है करोणो भारती मुसलमान विदेशी नहीं है साय की राष्ट्रिय स्वयम सेवक संग की तरफ से हमेशा पूरे देश को जोडने का काम रहा है इस देश के अंदर जो क्रोडो क्रोड मुसलमान है वो विदेशी नहीं है वो अपने पूरवजों से, अपने देश से, अपनी परंपराओं से, अपनी जाती और भाशा बोलियों से भारत का था, भारत का है और भारत का ही रहेगा प्रदेश पे बीजेपी राज की दूसरी सालगेरा मनाने की तैयारिया जोर शोर से चल रही है बीजेपी दफ्तर में एहम बैटकों का दौर जारी है जलसे की और काम्याब बनाने के लिए और यादगार बनाने के लिए मुख्यमंत्री वसुंद्रा राजे भी बैठक ले रही है लेकिन इस पीच विपक्ष भी सरकार को घेरने का कोई मौका नहीं छोड़ रहा तीन लाग से जादा लोगों की मौझूदगी में होने वाले बीजेपी राज की दूसरी सालगीरा के समारो को लेकर बीजेपी उत्साहित है तो वहीं कॉंग्रेस ने भी सरकार की दो साल की कमजोरिया या दिलाने की पूरी तयारी की है सालाना जलसा यादगार बने इसके लिए बाकाइदा विधायक, मंत्री, जिला प्रभारी, जिला अध्यक्र समेत सभी सक्री नेताओं को भीड जुटाने की जिम्मेदारी दी गई है तयारियों को लेकर पार्टी कार्याले में बैठा भी बुलाई गई जिसमें 16 जिला द्यक्षों, 15 जिला प्रभारियों और 4 अगरिम प्रकोष्टों से प्रदेशा द्यक्षों समेत 106 विदायकों ने अगले 3 सालों में जनता को सरकार की ओर से क्या दिया जा सकता है इस पर मन्थन किया गया इधर विपक्ष ने भी सरकार को घिरने की पूरी तयारी कर ली है रिसरजेंट राजस्थान की सफलता से उत्साहित राजे सरकार दो साल की उपलवडियों को जनता तक पहुचाना चाहती है वही जानकारों का कहना है कि इस जलसे के जरिये राजे सरकार केंदरी नेतरत को जनता की बीच अपनी लोग प्रिता दिखाने की कोशिश कर रही है शशिमोन शर्मा, जी मीडिया, जैपुर PCC चीफ सचिन पाइलिट ने BJP सरकार के दो साल के जश्ट मनाने पर सवाल उठाए है उन्होंने कहा है कि सरकारी पैसे का ये दुर्प्योग है पाइलिट ने कहा कि सरकार को पाथ साल के लिए जनादिश मिलता है लेहाजा हर साल इस तरह से वर्षगार्ट बनाना ठीक नहीं है जी जैपुर लिटरिचर फेस्टिवल 21 जनवरी से शुरू होगा 25 जनवरी तक चलने वाले इस 9 फेस्टिवल की हर अपडेट हम आप तक लाते रहेंगे फेस्टिवल की तारीक की विदिवद घोशना दिली में की गई जैपुर में 2006 से आयुजित किया जा रहा ये फेस्टिवल एशिया का सबसे बड़ा लिटरिचर फेस्टिवल है इस बार के जी जैपुर लिटरिचर फेस्टिवल में सब कुछ होगा किसा गोई लिखने की अलग-अलग विधाओं के कॉम्पिटिशन और नए-नए लेखकों को उभरने के मौके और ये सब कुछ होगा एक बेहत खुबसूरत और सहिशनु माहौल में अलग-अलग points of view तो exist करता है हर जगे में most important है कि वो respect की जो चीज़ है you have to respect कि कि किसी और का कोई point of view है वो भी respect करो ये हम नहीं कह रहे है कि सब को एक ही point of view इंडिया एक ऐसे जगा है कि हर type की idea होती है हर type की thoughts होती है हर type की religion होती है उसमें as long as we realize कि respect की ज़रूरत है फिर वो ideology से हट जाता है intolerance, tolerance तो negative चीज़ होती है दुनिया के जाने माने नोबेल पुरसकार विजेताओं के साथ प्रांतिय भाषाओं के जानकार पत्रिकारिता के दुनिया के बड़े नामों से लेकर बॉलिवुड के चर्चित चहरे जैपर में इखटा होंगे एक native American writer है Deborah Magpie तो वो आएंगी और एक प्रख्यात लेकी का है Margo Jefferson जोन्होंने एक Negro Land नाम की किताब लेकिए वो आएंगी तो मेरा तो जैपर में जो पैशन है वो है Voices from Below जैपर में 2006 से आयोजित किया जा रहा Zee Jaipur Literature Festival एशिया का सबसे बड़ा Literature Festival है Festival 21 से 25 जनवरी तक जैपर के दिख्यी पैलिस में चलेगा एंट्री फ्री है हाला कि हर साल जुटने वाली लाखों की फीड को देखते हुए बक्त रहते रेजिस्ट्रेशन करवा लेना ही पहतर है तो आप भी साहित्ति प्रेमी हैं तो अपना रेजिस्ट्रेशन वक्त पर कराएं आगे बढ़ते हैं बड़ी खबर आ रही है कोटा से कोटा कोचिंग चात्र सुसाइड मामला एलन कोचिंग के चात्र लुध्याना के वरुन का मामला जिसमें वरुन के परिजन लुध्याना से कोटा पहुँचे हैं कोचिंग संस्थान को बताया अपने बेटे वरुन की मौत के लिए जिम्मेदार बीते पांच महीने में एक बार भी नहीं दी कोई जानकारी ये आरोप है वरुन के परिजनों का आपको बता दें कि कल खबर आई थी वरुन लुध्याना का जो चात्र है जिसने खुदकुशी कर ली थी कोचिंग संस्थान के खिलाफ कारवाई की मांग की है वरुन के परिजनोंने हिमानशू मित्तल जीमिर्या संवाता कोटा से जुड़े हुए है हिमानशू लुध्याना से जो वरुन का परिवार आया है उन्होंने साफ तौर पर कोचिंग संस्थान को जिम्मेदार बताया है क्या अपडेट वरुदकों आमित आपको बताएं कि वरुन के जो परिजन है अपने बेटे की मौत के लिए कोचिंग संस्थान को जिम्मेदार बाना है और वह भी क्योंना आमित जिस तरह से आप अपने आपने जो चीज निकल करके आई है अपने आपने बहुत प्रश्पाद रही है कि अगर कोचिंग संस्थान ये कहता है कि वरुन अगस्त माह में पांच दिन पोचिंग में आकर कि अटेंडेंस की थी काल वाज दिन आया था सप्टेंबर माह में और से दो दिन आया था ऐसे में अपने अपने जिम्मेदारी बनती थी कि परिवार को अबगत कराया जाए जी मांचू ये बहुत एहम है हम लगातार इस मुद्दे को लेकर मुहिम चलाते आ रहे हैं हम दर्शकों को जागरूप करते आ रहे हैं किस तरह से कुटा की कोचिंग कातिल हो गए है एक तरह से कहा जाए और हमने लगातार बताया है कि उन्हें सिर्फ फीस से मतलब है और छात्रों की कोई भी परवा नहीं है इसकी साफ तोर पर मिसाल देखने को मिल रही है जिस तरह से उन्हें अगस्त में पांच दिन बच्चा आया, सेप्टेंबर में दो दिन आया जाहिर है उसके साथ कोई न कोई परिशानी होगी परिजनों को अवगत कराना बेहद जरूरी होता है क्या वज़ा है कि इतना लापरवा रवाईया कोचिंग वाले अपनाते हैं सीधे तोर पर मतलब समझा जा सकता है परिवार का यही कहना है कि यह आपने बहुत बड़ी लापरवाई है आप जब सीधे तोर पर किसी दिम्मेदारी लेते हैं जब बच्चे का दाखिला हो रहा होता है तो आप बाते करते हैं कि इस बच्चे कोई परिवार का जो एडमोस्पेर है वो दिया जाएगा परिवार की तरह माहौल यहां पर दिया जाएगा अब आगे किसी और बच्चे की जान ना जाए ऐसे में इन कोचिंग संस्तान के खिलाफ कारवाई बहुत जरूरी है जी जी बहुत शुक्रिया हिमानशू तो एलन जैसा कोचिंग इंस्टिटूट जो अपनी छात्रों की उपलब्धी के बाद अपनी वावाई कराता है लंबे चोड़े एड्स शपवाई जाते हैं कि हमारे इंस्टिट से इतने बच्चे फलाँ फलाँ परिक्षाओं में पास हुए और अब जब जिम्मेदारी लेने की बात आती है तो ये रवाईया है ये मिसाल वरुन की साफ़ तोर पर जाहिर करती है कि कोटा के एक कोचिंग इंस्टिट एलन जैसे कोचिंग इंस्टिट कितने लापरवा है जाहिर इस केस में पुलिस जाच करेगी तब दूद का दूद और पानी का पानी होगा इस पुलिट में इतना ही बढ़े रहे हमारे साथ